हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका nishu's zaika and vlog में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ छोटा सा vlog, सो पूरा ज़रूर देखना और पसंद आए तो like share, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Wagh Bakri Tea का Honest Review. इसको मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है और इसको मैंने मंगाया है अमेज़ोन से। इसका ऐड आपको बहुत ज़्यादा टीवी पे देखने को मिलता है। सो मेरा मन किया कि इसको मैं ट्राई करूँ और इसको मैंने मार्केट में भी ढूंढा तो ये नहीं मिली, तो फिर मैंने सर्च किया अमेज़ोन पे तो वहाँ पे मुझे ये दिखी। ले वहाँ पे आपको 500 ग्राम का पैक भी मिलता है और ये वन केजी का जार है, आप देख सकते हो। और ये प्लास्टिक का डब्बा है इस तरह से और यहाँ पे लिखा हुआ है premium leaf tea Wagh Bakri tea. इसकी क्वालिटी बहुत ही बेस्ट है, टेस्ट स्ट्रॉन्ग एंड रिफ्रेशिंग है। और इसको मैंने ट्राई किया, ये मुझे काफ़ी पसंद आई। बहुत ही कड़क चाय बनती है इसकी। तो यहाँ पे इसकी M R P five fifty rupees है। अगर आप इसको ऑनलाइन लेते हैं तो फाइव ट्वेंटी या थर्टी तक आपको मिल जाएगा। और अगर 500 ग्राम का पैकेट अगर लेते हो तो आपको डिलीवरी चार्जेस भी लगते हैं, इसलिए मैंने एक के जी का लिया तो इसमें आपको फ्री डिलीवरी मिल जाता है। तो ये आप देख सकते हो पैकेजिंग बहुत ही बढ़िया है और ऑरेंज कलर का ये डब्बा है। तो चलिए इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह का इसका कैप है, ढक्कन, और इसके ऊपर भी Wagh Bakri Tea लिखा हुआ है इस तरह से। और चलिए मैं इसको अब बना के भी दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मेरा दूध और पानी इसमें उबल रहा है और फिर यहाँ पे आप देख सकते हो दानेदार ये पत्ती, चाय पत्ती है और स्मेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंड बिल्कुल कड़क है। और इसमें आप थोड़ा ही डालोगे तो आपको अच्छा कलर मिल जाता है और चाय बहुत ही कड़क बनती है। अगर आप इसमें अदरक ये सब डाल देते हो तो और भी टेस्टी चाय बनती है। तो ये देखिए उबाल आ गया है। एक उबाल में कुछ इस तरह का कलर आपको मिल जाता है। और अगर आप इसको दो तीन मिनट तक बॉईल करते हैं तो फिर आपको अच्छा कलर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो तीन मिनट उबालने के बाद बढ़िया चाय का कलर आ गया है। और अब हम इसको छानेंगे। इस चाय को अभी मैं डेली ट्राई कर रही हूँ, डेली पी रही हूँ, काफ़ी पसंद आ रही है।
ये इसको
तो यहाँ
वही देखिए गाइस
दिखाओ,
पे आप देख सकते हो
अभी चाय आ रही
इस
ये
है,
दिखाओ ना चाय को ऊपर।
Wagh Bakri Tea हमारी तैयार है।
चाय आ रही है अभी देखिए गाइस।
अगर आप लोग चाहो तो इसे ट्राई कर सकते हो, बहुत ही मस्त वाली ये चाय है।
और ये डाल रही है मम्मा, ये देखिए गाइस चाय डाल रही है
लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
चाय बनी और क्लोज करो।
और चलिए मैं आगे दिखाती हूँ।
गाइस, ये देखिए।
यहाँ पे मैं बना रही हूँ गाजर का हलवा, जो कि दूध के साथ गाजर को उबालने के बाद इसमें मैं चीनी और ड्राई फ्रूट्स, इलायची ये सब मिलाकर और मैं इसको अभी और ड्राई करूँगी जब तक कि इसमें घी ना निकल कर आ जाए, तब तक आपको चलाते हुए पकाना है। और इसका फुल रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हो, तो प्लीज़ अगर ट्राई करना चाहते हैं तो रेसिपी देखिए और पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर करें। तो ये आप देख सकते हो बहुत ही आसान तरीका है। इस तरह से आप घर पर गाजर का हलवा ट्राई कर सकते हो। और उसके बाद मैं यहाँ पे हेल्दी यहाँ पे healthy and tasty tomato soup बनकर रेडी है। इसका भी रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। काफ़ी आसान है बनाना और बहुत ही टेस्टी लगता है। सिंपल तरीके से आप घर पर टोमेटो सूप का मज़ा ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं डिनर में बना रही हूँ ये matar paneer. अभी आपको बहुत ही फ्रेश मटर मिल जाता है जो कि आप उसे चूरा के साथ भूनकर या पकौड़े बना सकते हैं या बहुत सारे रेसिपी आप ट्राई कर सकते हो मटर से। और ये देखिए मैं इसमें अब पनीर ऐड कर दूँगी मसाला और मटर को भूनने के बाद। और फिर इसको कुछ देर भूनने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी पानी और फिर एक सीटी फुल पे और एक सीटी मीडियम टू लो पे लगा लेंगे और बस हमारा ये matar paneer बनकर रेडी हो जाएगा। और अगर आप लोग बोलोगे तो इसका रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी। यहाँ पे देखिए बनने के बाद कुछ इस तरह का मस्त कलर आया है। देखने में आप देख सकते हो कितना डिलीशियस लग रहा है। उसके बाद मैं बनाई थी ये सेवियाँ मोटी वाली। ये वर्मी शैली का सेवियाँ है। इसके साथ में आपको टेस्ट मेकर भी मिल जाता है जो कि हमारे सेवियाँ को बहुत ही टेस्टी और यमी थिक, काफ़ी थिक बना देता है। इसलिए मुझे ये वाली सेवियाँ जो है बहुत पसंद आती है। ये देखिए हमारा तैयार है डिनर और अब इसमें बस अचार डालना है और ये पूरी और matar paneer और ये है सेवियाँ। सो आप लोग vlog देखा कीजिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए अब मिलाती हूँ बच्चों से।
तो यहाँ पे ये लोग दिखाने वाले हैं अपने अपने ड्राइंग।
सो गाइस मैंने और अंश ने सेम ड्राइंग बनाया है और अभी हम दिखाते हैं।
गाइस मेरा बहुत मस्त लग रहा है मेरे को। मैं दीदी से पॉइंट फाइव मार्क्स से चूक गया था।
तो गाइस ये देखो।
ओके, अच्छे से दिखाओ।
ये ये मेरा है ये मेरा जो मेरे हाथ में और ये दीदी का है जो दीदी के हाथ में है।
और आप आ,
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और कमेंट में बताना कि किसका ज़्यादा अच्छा है।
ये पहले मेरा देखा। One to वन टू टेन आप लोग को रेटिंग देनी है।
ठीक है,
हो गया। अब देखो दोनों।
वेरी नाइस ड्राइंग,
मेरा ज़्यादा अच्छा दूर से लग रहा है या दीदी का?
बहुत ही अच्छा दोनों के ड्राइंग है। कुछ तोड़ना मत उधर।
मैं इसको चिपका
गाइस हम दोनों के नाम नीचे लिखे हुए हैं तो ज़रूर पढ़ें।
और यहाँ पे चल रहा है इन लोग का होमवर्क। कितना पे पहुँचे हो?
अभी तो इसके बाद बहुत इजी इजी होमवर्क है मेरे को तो बड़ा आराम से।
मैं अभी स्टार्ट ही की हूँ। वन गो।
गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मेकअप लुक क्रिएट किया है निशूज़ आइडिया चैनल के लिए। मेरा एक और चैनल है तो प्लीज़ वहाँ पे मैं ब्यूटी फैशन मेकअप से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करती हूँ। तो अगर आपको पसंद है तो वहाँ पे भी मुझे सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और ये मेकअप लुक कैसा निकल के आया है कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ये सरस्वती पूजा मेकअप लुक है तो आप किसी भी ओकेजन में कर सकते हो।
हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? अभी रात के साढ़े ग्यारह बज गए हैं और मेरा सारा काम ख़त्म हो गया है। हम लोगों ने डिनर भी कर लिया है। सो कैसा लगा ये vlog नीचे कमेंट कीजिएगा। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन ज़रूर दबाइएगा। सो मिलते हैं एक और रेसिपी या vlog के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, कोरोना बढ़ गया है, ऊपर से ठंड बहुत ज़्यादा है, सो सभी लोग अपना अपना ध्यान रखें। Bye bye and good night.